Hello friends, मैं हूं राजन और आप देख रहे हैं हमारा channel Dileep tailors and boutique, जिसमें आज हम बात करेंगे कटोरी ब्लाउज कटिंग की 38 साइज में। फ्रेंड्स, अगर आप कटोरी ब्लाउज की पेपर कटिंग्स खरीदना चाहते हैं तो आप Dileep Tailor सर्च कर सकते हैं Amazon पे, या फिर व्हाट्सएप नंबर जो नीचे चल रहा है उस पर आप मैसेज करके पूरी इंक्वायरी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं 38 inch katori ब्लाउज की पूरी कटिंग को। तो फ्रेंड्स, आज का जो मेजरमेंट है, लंबाई 14 इंच की है, चेस्ट 38 इंच, कमर 32 इंच, शोल्डर बॉडी के नाप पे 14 इंच का है, सामने गला 7 इंच, पीछे गला 10 इंच, कटोरी इसमें 6 इंच की लगेगी, पौने छः की भी कटोरी लगती है, 38 साइज़ में 6 इंच की भी लगती है। ये पूरा मेजरमेंट लिया गया है बॉडी से, तो आप लेंगे तो हो सकता है कुछ चेंजेस आ सकते हैं। और कैसे करेंगे इसकी कटिंग, चलिए देखते हैं। तो हमने लिया यहाँ पे एक डबल फोल्ड पेपर, जिस पे हम मेजरमेंट लेंगे सबसे पहले लंबाई का। यहाँ पर ध्यान देना, इस डबल फोल्ड पेपर पे जब आप लंबाई नापोगे तो दो जगह आप निशान लगाना। जैसे 14 इंच की लंबाई है तो 1 इंच का मार्जिन दे करके 15 इंच एक यहाँ पर और उसके बाद एक निशान यहाँ पर। दो जगह लगाने से स्केल से जब आप इस निशान को मिलाएंगे तो ये निशान आपका बराबर मिलेगा, ठीक है। ये इस तरह से। लंबाई के जस्ट बाद आएंगे शोल्डर पे, पीछे गला डीप है मतलब शोल्डर आपको कम करना है, 1.5 इंच कम करके 5.5 इंच पर ये निशान लगाएंगे। अब 1.5 इंच कम करके 5.5 पे निशान कैसे, शोल्डर तो हमारा 14 है, 14 का हाफ लेंगे, 7 हो गया, 7 इंच पे 1.5 इंच कम किए, 5.5 पे निशान लगाए, बिल्कुल क्लियर है। 5.5 पे नीचे भी आपको निशान लगाना है, ये इस तरह से। और उसके बाद स्केल लेंगे एक, फिर इस निशान को इस तरह से हमको मिला लेना है। अब जैसे ही आप ये निशान मिलाए, 38 इंच चेस्ट है तो आपका आर्म होल निशान यहाँ पे आएगा पौने छः इंच का, ठीक है। ये इस प्रकार से पौने छः इंच का निशान। अब हम स्केल लेंगे और इस निशान को सीधा आगे बढ़ा लेंगे, ये ऐसा। इसके बाद चेस्ट और कमर ये दोनों नापेंगे, हमारा बेसिक फ्रेम तैयार हो जाएगा। तो चेस्ट देखिए बॉडी नाप पे 38 इंच का है, लेकिन हमें स्टैंडर्ड लूजिंग यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा जो कि होगा 2 इंच का। तो 38 में 2 जोड़ने पे ये हो जाएगा 40। और उसके बाद आएंगे कमर पे, तो कमर पे भी 2 इंच का लूजिंग आपको ऐड करना है। 32 इंच का कमर है, 2 इंच इसमें भी ऐड करेंगे, ये हो जाएगा 34। तो ये चीज़ आप पहले ही ऐड कर लें। अब जैसा ही 40 है चेस्ट, चौथा हिस्सा कितना होगा, 10 इंच, यहाँ पर निशान लगाएंगे 10 इंच का। और उसके बाद 1.25 इंच का सिलाई मार्जिन, ये 1.5 इंच भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कमर पे आएंगे, 34 इंच का कमर है, 34 का चौथा हिस्सा कितना होगा, ये होगा आपका 8.5 इंच का, ठीक है। और उसके बाद आप जो निशान लगाओगे वो होगा 2.25 इंच का। ध्यान देना इस बात को, कमर पे 2.25 इंच का मार्जिन इसलिए लेते हैं क्योंकि कमर पे डॉट लगता है और डॉट के लिए 1 इंच हमें एक्स्ट्रा मार्जिन लेना पड़ता है। ये बिल्कुल आपको क्लियर रखना है कमर पे, नहीं तो फिर आपका ब्लाउज जो है छोटा हो जाएगा। ये करने के बाद अभी हम आते हैं ऊपर की साइड, गला, आर्म होल। तो सबसे पहले शोल्डर डाउन करेंगे और आर्म होल डाउन करेंगे। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, हमारे कटिंग मेथड में जब हम कटिंग करते हैं तो डीप गला बनाते हुए हम शोल्डर को गले की तरफ डाउन करते हैं।
तो ये आपको भी इस प्रकार से गले की तरफ डाउन करना है। और उसके बाद आर्म होल की बात करें तो आर्म होल आपको अंदर की तरफ डाउन करना है, ये ऐसे दो चीज़ें करनी है। उसके बाद आर्म होल की गोलाई बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है, इसके लिए मैंने ढेर सारी वीडियोस डाली हुई हैं पूरा क्लियर करने के लिए, तो वो आप देख सकते हो। एक इंच की दूरी से पहली गोलाई जो आपके सामने पल्ले का होगा, फिर पीछे पल्ले की गोलाई वहाँ से पौने इंच की दूरी से, ठीक है। अब आ जाते हैं गले पे। तो डीप गला है, नॉर्मल नेक बनाने के लिए हमको क्या करना है, यहाँ पे सवा दो इंच का गला लेना है, ये हो गया। अब यहाँ पे गले की गहराई, सामने का गला सात इंच का है तो सात इंच का हम लेंगे निशान। ये निशान लेने के बाद आप स्केल से इस निशान को सीधा आगे बढ़ाओ और फिर ऊपर से इसको मिला देना है। उससे पहले यहाँ पर आपको नाप लेना है, जैसे आप इसको सवा दो नहीं रखना चाहते, ढाई इंच पौने तीन इंच अपने हिसाब से फैलाना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। उसके बाद ये इस प्रकार से हमको मिलाना है और फिर गले की गोलाई देनी है। अब ये कटोरी ब्लाउज है तो यहाँ पर गोल गला आपको बनाना है, ठीक, ये इस तरह से। इसके बाद जस्ट हम बात करेंगे बेल्ट निशान के बारे में। तो बेल्ट का निशान कटोरी वाले ब्लाउज और बेल्ट वाले ब्लाउज दोनों में सेम लगता है। लंबाई के अकॉर्डिंग अगर मैं बताऊं तो इसमें ब्लाउज की जो लंबाई है मार्जिन सहित पंद्रह इंच की है, आपका बेल्ट का निशान आएगा साढ़े बारह पे, ठीक, ये इस तरह से, ये सवा बारह भी ले सकते हैं। और ये निशान फिर सीधा हम इसको इस प्रकार से मिला लेंगे। अब अगर आपने बॉडी मेजरमेंट में डॉट पॉइंट को नोटिस किया है, डॉट पॉइंट को नापे हैं, तो बहुत अच्छी बात है। आप कैसे करोगे, शोल्डर पे आपको टेप रखना है और वहाँ से इस तरह से, जैसे आपका डॉट पॉइंट आ रहा है साढ़े दस इंच या ग्यारह इंच या साढ़े ग्यारह इंच, जहाँ पे भी आ रहा है, आपको वो निशान डॉट पॉइंट का लगा लेना है। अगर आपने नहीं नापा है तब के केस में आप क्या करोगे, ये मैं थोड़ी देर बाद आपको बताऊंगा। उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे कटोरी है छः इंच की यहाँ पर कटोरी लगनी है, ये पौने छः की भी लग सकती है। आपको ये नाप ले लेना है कितने इंच की कटोरी लग रही है। ज़रूरी नहीं है कि चार्ट हर बार आपको साथ देगा, हर चीज़ के लिए मैंने चार्ट दिया हुआ है, लेकिन कभी-कभी किसी के मेजरमेंट में वो फ़र्क भी हो जाता है, तो उसके लिए आप बॉडी मेजरमेंट से या पुराने ब्लाउज से नाप सकते हो। जैसे छः इंच की कटोरी है तो छः इंच का निशान, ये निशान आप ऊपर भी लगाओगे, यहाँ पर भी छः इंच का, दोनों निशान को स्केल से मिला लेना है। अब उसके बाद मैंने सिंपल स्टैंडर्ड फार्मूला बताया हुआ है। एक निशान आपको आर्म होल की तरफ से लेना है, पहले पल्ले की, माफ़ कीजिएगा, ऊपर वाले निशान से, जैसे कि पीछे पल्ले की, पीछे पल्ले की आर्म होल गोलाई से आपको ढाई इंच लेना है, ठीक है। ये नीचे वाले से भी मैंने बताया हुआ है, लेकिन उसके सब अलग-अलग केसेस हैं। आप हर एक साइज़ का जब वीडियो देखोगे, चैनल पर जितनी भी वीडियोज़ हैं, तो आपको पूरा क्लियर होगा। शोल्डर की तरफ से मैंने इस निशान को कितना बताया, साढ़े पाँच इंच। अब ये सभी के लिए सेम होगा ऐसा नहीं है, आप हर साइज़ को देख सकते हैं, आपको हर साइज़ का अनुभव होगा। फिर हम इसको इस तरह से मिला लेंगे। अब बात आती है कटोरी की गोलाई, तो ये बिल्कुल हल्का इस प्रकार से राउंड शेप आता है। अब यहीं पर देखना, कटोरी का सेंटर, जब छः इंच की कटोरी है तो उसका सेंटर कितने पे आएगा, तीन इंच पर, ये निशान। और उसके बाद यहाँ से ऊपर उठा करके एक इंच ऊपर आपको निशान लेना है। अब ये ज़रूरी नहीं कि हमेशा एक इंच ही ऊपर होगा, कभी-कभी सवा इंच भी हो सकता है, कभी डेढ़ इंच भी हो सकता है। ये जब आप अच्छे तरीके से बॉडी मेजरमेंट लेंगे या ब्लाउज का नाप लेंगे तो आपको पूरा क्लियर होगा। ये बात हो गई। इसके बाद बेल्ट का जो हम नोक निकालते हैं वो हम यहाँ से पौन इंच ऊपर उठा करके ये इस तरह से इसको तिरछा कर देंगे। कितनी दूरी से करना है? लगभग सवा दो ढाई इंच की दूरी से करना है। ये ऐसे इसको कर लिए तिरछा, ये हो गया। अब इतना करने के बाद आपका डायग्राम यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब आपको करनी है कटिंग। शोल्डर से करेंगे शुरुआत, नीचे डाउन वाले निशान से। उसके बाद आ जाते हैं आर्म होल पे, जो पीछे पल्ले की गोलाई है उस पे कटिंग करनी है, क्योंकि हम सामने और पीछे दोनों पल्ला एक साथ काट रहे हैं। यहाँ थोड़ा डाउन करके काटना है, नहीं तो फिर आपका आर्म होल टाइट होगा। थोड़ा सा डाउन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखो, ये जो निशान है इसके ऊपर आपको कटिंग करनी है। जैसे ही आपने ये काटा, आपका सामने और पीछे पल्ला अलग-अलग हो गया। तो यहाँ पे गले का एक छोटा सा कट लगा देना, नहीं भी लगाएंगे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन लगा दिए तो अच्छा है। इससे आपको पीछे गला सवा दो इंच दोबारा नहीं नापना पड़ेगा। बेल्ट अलग कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखना गले की कटिंग, उसके बाद कटोरी अलग कर लेनी है। अब बारी आर्म होल को छांटने की, तो ये यहाँ से इस तरह से आपको छांटना है। अब सामने के सभी पल्ले अलग-अलग हो चुके हैं, पीछे पल्ले को अभी रहने देते हैं। सामने पल्ले में ही कटोरी के बारे में बात करेंगे। कटोरी को हमें मार्जिन दे करके बढ़ाना है। अब यहाँ पर हम लेंगे एक एक्स्ट्रा पेपर, जिस पे अभी हमने जो कटोरी कट किया उसको ऊपर रखना है। सबसे पहले आप क्या करोगे, कटोरी को फोल्ड करके ये इस तरह से फोल्ड करके सेंटर का आपको कट लगा लेना है, ये यहाँ पर और यहाँ पे, ठीक। अब देखिए इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं बताऊंगा मैं, जो चीज़ें हम हमेशा से करते आ रहे हैं वही मार्जिन आपको ऐड करना है। जैसे यहाँ पर सबसे पहले सेंटर का निशान, फिर स्केल से आपको सीधा इस निशान को आगे बढ़ाना है। ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है। अब यहीं से आपको एक निशान लेना पड़ेगा, ये निशान आपको लेना है सेंटर से ढाई इंच का। हर साइज़ में मैंने इस मार्जिन को अलग-अलग बताया, तो आपको बाकी साइज़ में बनाने के लिए दूसरी वीडियो को देखना पड़ेगा जो साइज़ आप बनाना चाहते हो। साइड में सवा इंच का यहाँ मार्जिन आएगा। उसके बाद इस साइड की अगर बात करें तो इधर भी सवा इंच का मार्जिन आएगा, ठीक है। अब देखिए ये स्केल आपको यूज़ करना है, ये इधर से इस तरह से मिल जाएगा और इस साइड से भी आपको मिला लेना है। अब तुरंत हम आते हैं इधर गले की शेप पे। तो गले का जो शेप है उस पर आपको ये इस प्रकार से निशान लगाना है, जो शेप है उसी के ऊपर। केवल गले के दोनों नोक पर सिलाई मार्जिन जो कि हाफ इंच का होता है वो देना है। फिर ये भी निशान आपका मिल जाएगा ऐसे। और बात करें इस साइड की, तो ये आपको हाथ से ही इस प्रकार से राउंड करना है। ये देखिए नीचे आकर के थोड़ा सा फैलता हुआ ये जो सवा इंच का हमने मार्जिन दिया उस पर जा कर के मिलेगा। बिल्कुल क्लियर है। अब पुरानी कटोरी उठा लेते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। ये नई कटोरी फ्रेश गोल कटोरी हमारी तैयार है।
अब देखना यहाँ पे हमें कटिंग कर देना है पूरा। यहाँ पे सावधानी के साथ कटिंग करेंगे, गोलाई शेप में अच्छे से कटना चाहिए, गले का शेप भी बराबर कटना चाहिए। कोई दिक्कत यहाँ पे अगर आपको हो रही है, आप निशान सही से नहीं लगा पाए हैं तो उसको सुधार सकते हैं, उसके बाद ही कटिंग करेंगे। इतना काटने के बाद यहाँ पर ध्यान दें, कटोरी के डॉट की बात आती है तो डॉट के लिए आपको फिर से इसको बीच से फोल्ड करना है। फोल्ड करते वक्त ध्यान देंगे कि गोलाई वाला हिस्सा आपका ऊपर रहेगा, जो कटोरी का गोल शेप है, ठीक है। उसके बाद जैसे आप यहाँ पर गोल शेप से सेंटर से मोड़े तो ये आ गया और ये पाव इंच आपका छूट गया, ठीक। फिर आपको थोड़ा सा और छोड़ देना है अपनी तरफ से, पाव इंच ही। उसके बाद आपको कटोरी का सेंटर लेना है, फिर से सेंटर मतलब छः इंच की कटोरी है तो यहाँ पर तीन इंच का निशान होगा, उसका आधा करके। अब ये निशान आया तो इस निशान से आपको यहाँ से इस प्रकार से फोल्ड कर देना है, ठीक है। ये हो जाने के बाद आपको कट लगाना होगा। ये कट कुछ इस तरह से लगेंगे, ये सेंटर का, तो ये आपका कटोरी का डॉट बनेगा। बिल्कुल क्लियर है, कहीं पर कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस तरह से कटोरी बनाओगे बहुत अच्छी फिटिंग आएगी। अगर आपको बनाने में तकलीफ है, फर्मे के झंझट में नहीं पड़ना चाहते, डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है उस नंबर पर आप इंक्वायरी कर सकते हैं। Dileep tailors special पेपर कटिंग आपको अवेलेबल है Amazon पर भी, और पर्सनल ऑर्डर करके भी आप मंगा सकते हो। तो ये बात हो गई सामने पल्ले की। इस सामने पल्ले में आपको कहीं कोई मार्जिन नहीं देना, केवल ये जो बेल्ट है ना, इस पर थोड़ा सा ध्यान देंगे। इस बेल्ट पे आपको कपड़े पर रख करके जब कटिंग करोगे तो इस प्रकार नीचे वाले हिस्से में पौन इंच का मार्जिन देना है, केवल बेल्ट में। ये योक पट्टी है ना, इसमें अगर आपने इस पे मार्जिन नहीं दिया तो आपका सामने का पल्ला छोटा हो जाएगा। बाकी आपको कहीं पर कोई भी अतिरिक्त मार्जिन देने की ज़रूरत नहीं है। और किसी भी ब्लाउज़ की कटिंग में जो भी मैं साइज वाइज ट्यूटोरियल बता रहा हूँ, इसमें मैं आस्तीन की कटिंग नहीं बता रहा हूँ। तो आस्तीन की कटिंग सभी ब्लाउज़ों में सेम तरीके से होती है। आस्तीन के लिए मैंने बहुत सारे टिप्स आप लोगों को ऑलरेडी दिया है। यहाँ पे बात करेंगे पीछे पल्ले की, तो ये पीछे का पल्ला देखना। अगर बात करें गले की तो सवा दो इंच का हमने ऊपर ऑलरेडी कट लगाया हुआ है, ये देखिए। और उसके बाद जैसे गला हमें रखना है दस इंच का, तो सीधा सीधा दस इंच इस प्रकार से नापे। नापने के बाद आपको क्या करना है, ये स्केल से ये इस तरह से निशान आगे बढ़ा करके आपको नीचे फैलाव करीब पौने तीन इंच का, तीन इंच का इस तरह से देना है। और स्केल से मिला करके राउंड शेप देना है, या जो शेप आप देना चाहते हो वो शेप देना है। जैसे मटके गले का शेप देना है तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, इस तरह से ऊपर से ऐसे आप शेप देते आएंगे और ये इस प्रकार से आपका मटका गला राउंड घूमता है। ये हो गया। अभी मैं इसको कटिंग करके बताता हूँ। मटका गला ये खैर डबल फोल्ड का शेप होगा, आप जब सिंगल में इसको काटेंगे मटका गला बहुत ही खूबसूरत दिखता है। तो इस प्रकार से गला आप भी कटिंग करके बना सकते हो। गोल गले से थोड़ा डिफरेंट आता है, लेकिन इसका लुक बहुत ज़बरदस्त आता है।
गले की कटिंग के बाद हम थोड़ा सा बात करेंगे पीछे पल्ले के डॉट की। पीछे पल्ले का डॉट फ्रेंड्स, बहुत से लोग पूछते हैं कि डॉट कितने इंच का लगाना चाहिए, तो हाफ इंच का डॉट लगता है पीछे पल्ले में डबल फोल्ड पर, ठीक है। यहाँ पर देखना साढ़े चार इंच की दूरी और लगभग चार इंच की ऊंचाई, ये आपका डॉट होगा पीछे पल्ले का। ये इस तरह से पीछे पल्ले को आपको हमेशा डबल फोल्ड में काटना है। आप अगर सामने हुक वाला बनाना चाहते हो हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखें, बाकी किसी भी पीस को आपको डबल फोल्ड में काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डबल कपड़ा बस चाहिए, फोल्डिंग वाला हिस्सा हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। उम्मीद करूंगा आज की ये वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आई होगी, क्योंकि आज इस वीडियो में मैंने 38 साइज़, जो कि बहुत ही कॉमन साइज़ है, बहुत ज़्यादा इस साइज़ की डिमांड होती है, इस साइज़ को मैंने एक्सप्लेन किया। अगर कोई भी डाउट आपका रह गया नीचे कमेंट कर सकते हो। आगे जब भी मैं वीडियोस बनाऊंगा तो आपके कमेंट्स को महत्व दे करके उनको पढ़ करके मैं उन वीडियोस को बनाऊंगा, तो आप लोगों को ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताना, पसंद आया हो तो लाइक करना, जिन लोगों को जरूरत है उन तक ये वीडियो शेयर जरूर करना। चैनल पर अगर कहीं से आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना है। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।